Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावरिंग plant nasturtium को कटिंग से ग्रो करना जो है वो सिखाने वाला हूँ। पूरा प्रोसेस विद फुल अपडेट के साथ आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा। देखिए, ये बहुत ही हार्डी plant है, बहुत ही कम केयर के साथ बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग जो है वो करता है। तो उसकी कटिंग ग्रो करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसी कटिंग लेनी चाहिए, सॉइल कैसी प्रिपेयर करनी चाहिए और किस तरह के एटमॉस्फेयर में इसको रखा जाए कि आपकी जो कटिंग है वो 100% सक्सेसफुल रहे, उसके अंदर हेल्थी ग्रोथ हो और अच्छे फ्लावर भी जो है उसके अंदर ग्रो हो। तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास दो कलर के Nasturtium है, ऑरेंज और येलो, और येलो के ऊपर ऑरेंज पैचेस आपको नज़र आ जाएंगे। तो जो भी कटिंग आप ग्रो करना चाहते हैं उसको चूज़ कर सकते हैं। तो मैं येलो वाली कटिंग जो है वो ग्रो कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि जो Nasturtium flower plant होता है उसके अंदर उसके बेस से ही बहुत सारी मल्टीपल ब्रांचेज जो है वो नज़र आती है और जो स्टेम होता है उसके पास से ही स्टैक निकलता है जिसके ऊपर फ्लावरिंग होती है। तो आपको क्या करना है कि लगभग लगभग 4 इंच के आसपास की एक हेल्दी कटिंग जो है आपको ले लेनी है। इसके जो स्टेम होते हैं वो सॉफ्ट वुड होते हैं, इसीलिए इसकी कटिंग लेने के लिए आप प्रोनर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास प्रोनर नहीं है तो आप शार्प नाइफ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उससे भी ये बड़ी आसानी से जो है वो कट हो जाता है। तो मैं इसको कट करने के लिए जो है वो प्रोनर का इस्तेमाल जो है वो करने वाला हूँ। तो ये आपको मैं इसकी मोटाई जो है वो दिखा रहा हूँ और अब मैं प्रूनर की हेल्प से इसकी जो कटिंग है वो लेने वाला हूँ। तो ये कट कर दीजिए नोड एरिया से नीचे। तो आप देख सकते हैं कि लगभग 4 इंच के आसपास की जो कटिंग है वो मैंने ले ली है। आप चाहें तो इससे बड़ी कटिंग भी ले सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा छोटी कटिंग जो है आपको नहीं लेनी चाहिए। इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब मैं बात कर लेता हूँ सोइल की। तो आपको बता देता हूँ कि Nasturtium को कटिंग से ग्रो करते समय आपको बहुत ही साधारण मिट्टी का इस्तेमाल जो है वो करना चाहिए और कोशिश करिएगा कि इस मिट्टी के अंदर किसी भी तरह की खाद का इस्तेमाल ना करें। तो ऐसे में आप 50% गार्डन सॉइल, 50% सैंड या बालू का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि जो नीचे वाला लीफ है वो आपको हटा देना है और एक नोड एरिया जो है वो आपको सॉइल के अंदर डाल देना है।
तो ये आप देख सकते हैं कि जो कटिंग है वो तैयार हो चुकी है और अब मैं इसको जो है वो ग्रो करने वाला हूँ। और एक चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए, अगर आपने ये गलती कर दी तो आपकी कटिंग जो है वो बिल्कुल भी ग्रो नहीं होगी। तो ये मैंने एक हॉल कर लिया है, कटिंग को इसके अंदर लगा दिया है। तो ये आप देख सकते हैं कि कटिंग को अच्छी तरीके से जो है आपको जमा देना है, कटिंग आपकी बिल्कुल भी हिलनी नहीं चाहिए। कटिंग के साइड में किसी भी तरह का जो स्पेस है वो नहीं होना चाहिए, पूरे स्पेस को आपको जो है वो कवर कर देना है। और कटिंग लगाने के बाद आपको जो है से पार्सल शेड के अंदर रखना है, डायरेक्ट सनलाइट से जो है वो बचाना पड़ेगा। इसके अंदर मॉइस्चर बना के रखिए, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना होने दीजिए। तो ये कंडीशन में आपकी जो कटिंग है वो जल्दी और आसानी से ग्रो हो जाती है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स वेलकम करता हूं आपका लगभग लगभग पंद्रह दिन के बाद। तो पंद्रह दिन के बाद आप देखेंगे कि जो कटिंग मैंने ग्रो की थी उसके अंदर जो न्यू ग्रोथ है वो होनी शुरू हो गई है। हालांकि पत्ते भी छोटे हैं, लेकिन धीरे धीरे ये पत्ते जो है वो बड़े हो जाएंगे। तो देखते हैं कि पंद्रह दिन के अंदर इसके रूटिंग हुई है या नहीं हुई है। तो आपको मैं दिखाता हूं कि पंद्रह दिन के अंदर ही Nasturtium के अंदर जो है वो रूटिंग होनी शुरू हो जाती है। तो ध्यान से दिखा रहा हूं आपको निकाल के। आप कटिंग को ग्रो करने के बाद उसको मिट्टी से बिल्कुल भी मत निकालिए, कटिंग डिस्टर्ब हो जाती है और उसके शॉक में जाने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं या आपकी कटिंग जो है वो डाई हो सकती है। पर आपको दिखाने के लिए ये मैं कटिंग आपको दिखा रहा हूँ कि पंद्रह दिन के अंदर जो है वो रूटिंग कैसे इसके अंदर जो है वो शुरू हो जाती है। तो आराम से निकालूंगा, बहुत ही ध्यान से, रूट बॉल डिस्टर्ब ना हो। अगर रूट बॉल डिस्टर्ब हुआ तो दोबारा कटिंग जो है वो नहीं ग्रो पाएगी ये वाली। तो आप देख सकते हैं कि पंद्रह दिन के अंदर ओवरऑल इसमें रूटिंग जो है वो शुरू हो गई है। ये आपको नज़र आ रही होगी पंद्रह दिन में ही रूटिंग हो जाती है। तो Nasturtium की जो कटिंग है उसमें रूटिंग जो है वो जल्दी होने लगती है दूसरी कटिंग के मुकाबले में। दूसरी कटिंग में कम से कम एक महीना जो है वो रूटिंग होने में लग जाता है, पर Nasturtium में एक महीने में जो रूटिंग है वो शुरू हो जाती है। तो फ्लावरिंग आने में थोड़ा सा और टाइम लगेगा, लेकिन ओवरऑल इसकी कटिंग जो है वो बहुत जल्दी ग्रो भी हो जाती है और फ्लावरिंग करना भी शुरू कर देती है। तो वो फ्लावरिंग वाला अपडेट भी मैं आपके साथ जो है वो शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो में बने रहिए हमारे साथ। तो ये देखिए ओवरऑल अच्छी ग्रोथ भी हुई है और रूटिंग भी काफ़ी हेल्थी जो है वो इसकी हो गई है। तो वापस इसे जो है वो गमले में हमें लगा देना चाहिए।
और देखिए जैसे ही एक हफ़्ता बीत जाए आप इसको डायरेक्ट सनलाइट के अंदर जो है वो लेके आ सकते हैं, क्योंकि ये उस कंडीशन में भी जो है वो सर्वाइव कर लेता। तो अच्छी तरह से कटिंग को जमा देना है, रूट बॉल को सही से ट्रीट करना है ताकि आपकी मेहनत जो है वो बेकार ना हो। तो सही तरीके से मैं इसको लगा दूंगा, अच्छी तरह से जमा दूंगा ताकि ये सही समय पर अच्छा फ्लावरिंग जो है वो कर पाए। तो ये वापस मैंने लगा दिया है। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ, वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो welcome करता हूँ आपका डेढ़ महीने के बाद। आप देखेंगे कि डेढ़ महीने के बाद जो कटिंग मैंने ग्रो की थी उसका जो ओवरऑल ग्रोथ है वो कुछ इस तरीके का जो है वो नज़र आया है। और डेढ़ महीने के अंदर ही ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करने जा जो है वो लग गया है। ओवरऑल अगर हम देखें तो Nasturtium की जो कटिंग है वो बहुत ही कम समय में ग्रो हो जाती है और फ्लावरिंग करना शुरू कर देती है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी हेल्थी, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीड भी जो है इसके ऊपर फॉर्म जो है वो होने शुरू हो गए हैं। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा जो रिजल्ट है वो हमें कटिंग का मिला है। तो आप भी इस तरीके से जो है वो Nasturtium की कटिंग ग्रो कर सकते हैं, आपको पूरी तरह से सक्सेस जो है वो मिलेगी। और हमेशा एक से ज़्यादा कटिंग ग्रो करिए, मैंने एक ही कटिंग ग्रो की थी। इस तरीके से उगाएंगे तो आपकी कटिंग जो है वो ज़रूर लग जाएगी। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching my video and we will meet in next video.